अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कस्टर्ड fruit trifle की रेसिपी। वैसे तो हर कोई fruit trifle बना लेता है, लेकिन आज हम इसे लेयर्स में बनाएंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और पास ही बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो यहाँ पे मैंने लिया है हाफ़ लीटर दूध, जिसे मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया है। और यहाँ पे लिया है मैंने आधे कप के बराबर दूध और अब हम इसमें तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे। तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर ऐड करने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स नहीं रह जाए। ये देखें, ये देखिए कस्टर्ड पाउडर जो है वो दूध में अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे एक साइड पे कर देंगे। ये देखिए दूध को जो है वो बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी ऐड करने के बाद अब हम इसमें जिस दूध ऐड करेंगे जिसमें हमने कस्टर्ड पाउडर जो था वो शामिल किया था। अब हमने इसको तब तक पकाना है जब तक ये थोड़ा सा थिक कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता। सिर्फ इसको पकाते हुए हमें पाँच मिनट हुए हैं और ये देखें ये थिक होना शुरू हो गया है। बस हम इसे मज़ीद दो मिनट तक पकाएंगे और इसे साइड पे कर देंगे। यहाँ पे लिया मैंने एक पैन जिसमें एक कप के बराबर मैं पानी ऐड कर रही हूँ। पानी ऐड करने के बाद यहाँ पे मैंने लिया है एक पैकेट जेली जो कि स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है। एक पैकेट हम इसमें ऐड कर देंगे और पाँच मिनट के लिए इसे पकाएंगे। पकाने के बाद हमने इसे अच्छे तरीके से ठंडा नहीं करना है, बस नॉर्मल रखना है ताकि ये बिल्कुल जैसे अच्छे तरीके से सेट हो जाती है वैसे ना हो। ये देखिए ये पक चुकी है। अब हम इसे साइड पे कर देंगे। यहाँ पे मैंने अगेन एक पैन लिया है, उसमें एक कप पानी ऐड करूँगी और यहाँ पे भी मैं इसमें जेली का एक पैकेट ऐड करूँगी, लेकिन अलग फ्लेवर में। इसे भी हम पाँच मिनट तक पकाएंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे भी साइड पे कर देंगे। यहाँ पे मैंने लिए हैं चार गिलास।
और यहाँ पे मेरे पास है, ये देखिए यहाँ पे मेरे पास है केक क्रम्स। जो मैं सबसे पहली लेयर जो लगाऊंगी वो केक क्रम्स की लगाऊंगी। आप चाहें तो यहाँ पे बिस्किट्स को क्रश करके भी उसकी लेयर लगा सकते हैं। ये देखें, इसी तरह से चारों गिलासों में हम लोग इनकी लेयर्स लगा देंगे। ये देखें, केक क्रम्स की जो लेयर है वो लग चुकी है। इसके बाद हम इसमें एक लेयर कस्टर्ड की ऐड करेंगे। इसी तरह से आपने चारों गिलासों में कस्टर्ड की जो लेयर है वो लगा देनी है। ये देखिए, अब मैं इसमें थर्ड लेयर लगाऊंगी रेड जेली की। ये देखिए, इस तरह से आपने जेली की लेयर लगा देनी है चारों गिलासेस में। ये देखिए, जेली को जो है वो मैंने ज़्यादा सेट नहीं होने दिया है। देखिए, जेली की जो लेयर्स है वो लग चुकी है। अब मैं इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड करूँगी, उसकी लेयर लगेगी। ये देखिए, मैंने ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए हैं। इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है व्हिपिंग क्रीम। हम यहाँ पे एक लेयर व्हिपिंग क्रीम की लगाएंगे। देखिए, इसी तरह से आपने चार ग्लासेस में लेयर लगा लेनी है। इसके बाद यहाँ पे मैंने कुछ फ्रूट्स ऐड किए हैं। यहाँ पे मैंने एप्पल और बनाना ऐड किया है। आप चाहें तो कोई भी फ्रूट जो है वो इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, फ्रूट्स ऐड करने के बाद मैं अगेन इसमें कस्टर्ड की जो है वो एक और लेयर लगाऊंगी। ये देखिए, इसी तरह से आपने कस्टर्ड की लेयर लगा देनी है ताकि जो फ्रूट्स हैं वो सारे कवर हो जाएं। ये देखिए, कस्टर्ड की जो लेयर है वो चारों ग्लासेस में मैंने लगा दी है। ये देखिए, इसके बाद जो है वो ग्रीन जेली की एक लेयर लगेगी जो मैं लगा रही हूँ। ये देखिए, ग्रीन जेली को भी मैंने ज़्यादा सेट नहीं होने दिया है, नॉर्मल रखा है। इसी तरह से आप चारों ग्लासेस में इसकी लेयर लगा देंगे।
ये देखिए सारी लेयर्स लग चुकी हैं। देखिए यहाँ पे मेरे पास व्हिपिंग क्रीम है जिसका मैं एक ड्रॉप यहाँ पे सेट करती जाऊँगी। आप चाहें तो इसके ऊपर केक क्रम्स भी डाल सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। मेरे पास ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल थे तो मैंने वो इस पर डाल दिए। ये देखिए मज़ेदार सा fruit trifle जो है वो हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब मैं इसे एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दूँगी। जब ये अच्छे तरीके से सेट हो जाएगा तो इसे खाने का मज़ा आता है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे इसका फ़ीडबैक दीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।